Hello friends, welcome to Safalta Mantra. आज एक बार फिर से आप सभी लोगों का सुबह की क्लास में बहुत बहुत स्वागत करते हैं, जिसमें कि हम लोग एक बार फिर से कवर करने वाले हैं बाल विकास मनोविज्ञान एवं शिक्षण विधियों से संबंधित बहुत ही सिलेक्टेड क्वेश्चंस। आप सभी लोग एक एक क्वेश्चन को देखेगा। शिक्षण कौशल के लिए भी आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली, क्योंकि शिक्षण विधियाँ आपके उसी टॉपिक के अंतर्गत रखी गई हैं। तो एक एक क्वेश्चन को देखिएगा, समझिएगा और हमारे पिछले दोनों पार्ट्स को अगर आपने ना देखा हो इस टॉपिक के तो उनको भी जरूर देख लीजिएगा, अधिक से अधिक शेयर कर दीजिएगा। तो क्वेश्चंस आपके सामने आ चुके हैं। आपको बता दें, अगर आप लाइव क्लास से नहीं जुड़ रहे हैं तो हम डेली आपको शाम को साढ़े छः बजे लाइव क्लास दे रहे हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट की अलग-अलग क्वेश्चंस की लाइव क्लास लेकर आते हैं। उससे भी आप लोग जरूर अधिक से अधिक संख्या में जुड़िएगा, अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आपको कराए जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेस आपको डेली सुबह और शाम देते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन 31 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। वह कौन सी विधि है जिसमें पहले उदाहरण बताया जाता है, बाद में नियम बताया जाता है? यानी कि हम उदाहरण से नियम की ओर चलते हैं, ठीक है। तो ये विधि हमने आपको कौन सी बताई थी, याद है आप लोगों को? ये विधि आगमन विधि है। कौन सी विधि? आगमन विधि, जिसमें हम पहले उदाहरण करते हैं फिर नियम करते हैं। सीटेट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है। आपके सीटेट में कम से कम तीन क्वेश्चन इस टॉपिक से जरूर मिलते हैं, कम से कम तीन, तीन क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, वह कौन सी विधि है जिसमें पहले नियम बताया जाता है फिर उदाहरण बताया जाता है? इसकी तो बहुत अच्छी ट्रिक हमने आपको बताई थी, सबसे इजी ट्रिक है। क्या ट्रिक है? नियम से उदाहरण, यानी कि जब नियम पहले आ जाए, यानी कि नी जब पहले आ गया तो नी से क्या होता है? निगमन होता है। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या कर देना, नियम से उदाहरण वाले में निगमन याद रखना, नी याद रखना है, सिर्फ इतना ही आप लोगों को याद रखना है। यहाँ आपकी निगमन विधि हो जाएगी। ऊपर आगमन विधि थी, यहाँ पर क्या हो जाएगा? निगमन विधि हो जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 33 पर। देखो सुनो और समझो किस विधि पर आधारित है? देखो सुनो और उसे समझो, यानी कि जैसे आप लोग यहाँ क्या कर रहे हैं, आप हमारे जो हम आपको पढ़ा रहे हैं आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं और समझ रहे हैं, यानी कि कौन सी विधि होगी? प्रदर्शन विधि हो गई। इसमें कोई एक्टिविटी तो आप कर नहीं रहे हैं, ना ही हम आपको कुछ बोलने को कह रहे हैं, तो ये आपकी प्रदर्शन विधि होगी। और ये किसके लिए उपयोगी होती है? जो ग्रेजुएशन के या उसके बाद के बच्चे जो होते हैं, बड़े बच्चे जो होते हैं, उनके लिए उपयोगी विधि मानी जाती है। देखो सुनो और समझो प्रदर्शन विधि के रूप में इसको जाना जाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है 34 नंबर क्वेश्चन। अब क्या दे दिया गया? देखो सुनो और बोलो, यानी कि अब क्या ऊपर क्या था? देखो सुनो और समझो, आपको खुद समझना था। अब क्या था कि आप देख रहे हैं, सुन रहे हैं और आप खुद बोल रहे हैं, आप अपने डाउट्स को क्लियर कर रहे हैं या कुछ भी चीज़ है, आप जब खुद बोल रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा? वो आपका प्रयोगात्मक विधि के अंतर्गत आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, प्रयोगात्मक विधि इसको कहा जाता है। जब आप खुद से किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं, प्रयोग करते हैं, उसके बारे में बोलते हैं या चर्चा करते हैं, तो ये आपका प्रयोगात्मक विधि कहलाएगा। याद रखिएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। कई जगह इसे अलग-अलग नामों से भी जाना जाता है, तो इसलिए कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि आपने गलत पढ़ा दिया या हमने गलत याद कर लिया, ऐसा कुछ नहीं है। अगला क्वेश्चन फिर से उसी आधार का है। अब ऊपर था उदाहरण पहले आता है, नियम बाद में आता है। अब यहाँ सीधे दे दिया गया उदाहरण से नियम शिक्षण सूत्र जो है ये किस विधि से संबंधित है। शिक्षण सूत्र सात आठ हैं, ये आपको आगे बताएंगे भी जब हमारी शिक्षण कौशल की चैप्टर वाइज क्लासेज आएंगी। तो शिक्षण सूत्र जो है उदाहरण से नियम, यानी कि ये आगमन विधि के अंतर्गत आता है। याद रखिएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, अच्छे से समझते रहेंगे तो निश्चित तौर पर आपको एक दो नंबर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। 36 नंबर क्वेश्चन है, करके सीखने पर कौन सी विधि कार्य करती है? करके सीखने पर, यानी कि स्वयं जब हम करके सीखते हैं तो ये कौन सी विधि ऐसा बताती है? ये आपकी प्रयोगशाला विधि। प्रयोगशाला विधि के बाद जितनी भी ऐसी विधियां जिसमें आप स्वयं से करते हैं, जैसे प्रोजेक्ट विधि हो गई आपकी, और भी बहुत सी विधियां हैं, मुख्य रूप से आपकी प्रोजेक्ट विधि हो गई, प्रयोगशाला विधि हो गई, ये सभी करके सीखने पर बल देते हैं। यानी कि ये अनुकरण पर बल नहीं देते हैं कि अनुकरण का मतलब क्या होता है, अनुकरण का मतलब होता है नकल करना, और ये इस पर बल नहीं देते हैं। ये किस पर बल देते हैं? करके सीखने पर। स्वयं के द्वारा जब आप किसी चीज़ को खुद करेंगे, खुद एक्शन रिएक्शन करेंगे, तो आपको उसके बारे में अच्छे से समझ में आएगा, तब आप उस चीज़ को क्लियर कर सकते हैं कि हाँ इसमें ये चीज़ हुई है। अगला 37 नंबर क्वेश्चन है, किंडरगार्टन विधि के जनक कौन है? किंडरगार्टन बहुत बार यूपी टेट में आया, सबसे ज़्यादा बार अगर विधियों से कोई क्वेश्चन आया है तो वो यही क्वेश्चन आया है। तो किंडरगार्टन विधि के जनक कौन है? फ्रोबेल है। सभी लोगों को याद होंगे, अगर अभी भी नहीं याद है तो अभी मौका है, याद कर लीजिए, टाइम वेस्ट मत करिए बिल्कुल भी, क्योंकि ये ऐसे क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में जरूर आ ही जाते हैं, और अगर ये इजी क्वेश्चन आप लोग गलत करेंगे तो निश्चित तौर पर आप दूसरों से बहुत पीछे रह जाएंगे, क्योंकि ये चीज़ें तो बिल्कुल बेसिक चीज़ें, ये चीज़ें तो आपको आंख बंद करके आनी चाहिए। या फ्रोबेल आपका सही आंसर हो जाएगा। साथ ही साथ ये विधि जो होती है किसके लिए होती है? छोटे बच्चों के लिए होती है, एल के जी यू के जी के लिए। आपने इंग्लिश मीडियम में सुना है एल के जी यू के जी, तो उन्हीं बच्चों के लिए, यानी कि बिल्कुल प्ले ग्रुप के बच्चों के लिए विधि होती है, उनको खेल के द्वारा सिखाने की। क्या लिखा है देखिए, यह विधि खेल एवं करके सीखने पर आधारित होती है। एक तो आपके खेल के माध्यम से, और बालक इसमें स्वयं धीरे-धीरे करना सीखते हैं, खेल के माध्यम से ही सीखते हैं, तो ये आपकी फ्रोबेल ने दी थी। और किंडरगार्टन विधि का नाम, इसे बालकों का उद्यान भी कहा जाता है, याद रखिएगा, किंडरगार्टन विधि को बालकों का उद्यान कहा जाता है। अगला क्वेश्चन 38 नंबर क्वेश्चन है, मॉन्टेसरी शिक्षण प्रणाली के जनक कौन है?
मॉन्टेसरी शिक्षण प्रणाली, ये भी जैसे आपकी किंडरगार्टन विधि थी वैसे ही ये मॉन्टेसरी विधि है और इसके जनक का नाम है डॉक्टर मारिया मॉन्टेसरी, ठीक है। ये इटली की थी मारिया मॉन्टेसरी। और इस विधि के अंतर्गत इनका क्या कहना था कि यह विधि इंद्रियों या ज्ञानेंद्रियों के प्रशिक्षण पर बल देती है। वर्तमान समय में अगर आपको बताया जाए तो ये विधि ज़्यादा प्रचलित है किंडरगार्टन की अपेक्षा। ये किस पर बल देती? इंद्रियों के द्वारा सीखने पर, ज्ञानेंद्रियों के प्रशिक्षण पर बल देती है। ज्ञानेंद्रियों को सक्रिय करना इस विधि के अंतर्गत आता है। मुख्य रूप से ये विधि भी किसके लिए होती है? तो छोटे बच्चों के लिए होती है, याद रखिएगा, छोटे बच्चों के लिए उपयोगी विधि है। चलिए बढ़ते हैं थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन पर। खेल पद्धति के जनक कौन है? बताना है आपको खेल पद्धति के जनक कौन है। तो दोस्तों हेनरी कॉल्डवेल कुक ये आपके खेल पद्धति के जनक हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अलग-अलग जगह आप लोग गलत करके चले आते हैं। कॉल्डवेल कुक ही याद कर लीजिएगा कम से कम, खेल पद्धति या खेल विधि के जनक कॉल्डवेल कुक हैं। चलिए फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, चालीस नंबर क्वेश्चन, डाल्टन पद्धति के जनक कौन है? डाल्टन पद्धति के जनक हैं हेलेन पार्कहर्स्ट, ये आपके डाल्टन पद्धति के जनक हैं, याद रखिएगा, हेलेन पार्कहर्स्ट इनका नाम है। और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, शिक्षण कौशल के अंतर्गत आपकी ऐसी ही शिक्षण विधियां अभी आगे बताई जाएंगी, तो यहाँ पर आपको ओवरव्यू मिल जाएगा एक। कल काफी लोग कह रहे थे संस्कृत की क्लास, आपकी संस्कृत की क्लास लाने वाले थे, लेकिन समय की कमी की वजह से क्लास नहीं ला पाए। चैप्टर वन जिसमें कि आपके महेश्वर सूत्र और वर्णमाला कवर करेंगे, वो टॉपिक आपको कल सुबह दे देंगे। हंड्रेड परसेंट बिल्कुल तैयार रखा है, नोट्स तैयार रखे हुए, सिर्फ आपको पढ़ाने का आ, समय नहीं मिल पा रहा है, वीडियो बनाने का, इसकी वजह से टाइम लग रहा है। तो आज शाम को वीडियो अपलोड कर देंगे, कल सुबह आपको मिल जाएगी। साढ़े छः बजे लाइव क्लास से जरूर जुड़िएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते रहिएगा। अगला क्वेश्चन, बच्चों में आधारहीन आत्मचेतनावस्था का संबंध उसके विकास की किस अवस्था से संबंधित है? आधारहीन आत्मचेतनावस्था ये आपकी कहलाती है किशोरावस्था के अंतर्गत, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं 42 नंबर क्वेश्चन पर। डिसलेक्सिया, यूपी टेट सी टेट दोनों का सबसे लोकप्रिय, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डिसलेक्सिया। सबको पता होगा, पठन विकार से संबंधित है, पढ़ने की अक्षमता से संबंधित है, ठीक है, पठन अक्षमता से संबंधित है। अधिगम अक्षमता के अंतर्गत आ जाती है आपकी पठन विकार या पढ़ने संबंधी अक्षमता, ये उसी से संबंधित है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन 43 नंबर क्वेश्चन है, श्याम पट को शिक्षण साधन सामग्री के किस समूह में अंतर्मुक्त किया जा सकता है? श्याम पट को शिक्षण साधन सामग्री के अंतर्गत किसके अंतर्गत आता? क्वेश्चन समझिएगा क्या दिया गया, यानी कि आपको सामग्रियां बताएंगे थी, कैसा साधन है, दृश्य है, श्रव्य है, दोनों है, तो ये आपका।
हैं। श्यामपट ब्लैक बोर्ड पर लिखा रहता है उसे हम देख सकते हैं, यानी कि ये सिर्फ दृश्य साधन के अंतर्गत आ जाएगा। ठीक है, दृश्य साधन में आ जाएगा आपका श्यामपट ब्लैक बोर्ड। याद रखिएगा ये चीज़ें आप प्रैक्टिकली जब खुद सोचेंगे तो आसानी से इनके आंसर आप लोग दे सकते हैं। और अगर आपको क्लास पसंद आ रही हो तो दोस्तों लाइक जरूर कर दीजिएगा। यूपी टेट की आपकी क्लास के लिए, यूपी टेट के लिए हमने पूरा कंप्लीट सिलेबस, कंप्लीट नोट्स दे दिए हैं। बहुत से लोग डेली व्हाट्सएप पर पूछते थे कि इसके नोट्स कब मिलेंगे, तो आपको बता दें दोस्तों अभी आपके लिए आज रात तक के लिए ऑफर चल रहा हमारी मोबाइल ऐप पर, उसमें आपको एक सौ ग्यारह रुपये का ऑफ मिल करके फोर एट्टी नाइन का कोर्स है। एक ही जगह पर आपको सभी नोट्स मिल जाएंगे। बहुत प्रॉब्लम होती थी आप लोगों को, एक नोट्स मिल गया एक नहीं मिल पाया, तो ये आपका हमने यूपी टेट की क्लासेस नहीं दे पा रहे हैं, इस वजह से कंप्लीट नोट्स दे दिए हैं। तो यहाँ पर आप लोग जाकर के नोट्स को जरूर ले लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, स्टोर का ऑप्शन है, स्टोर में जाकर के आप लोग यूपी टेट के नोट्स खरीद सकते हैं। आगे जो भी इसके लिए इंपॉर्टेंट नोट्स हम तैयार करेंगे वो वहीं पर देते रहेंगे, आपको अपडेट मिलती रहेगी। एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा और उसमें आपके करंट अफेयर के नोट्स हम फ्री में प्रोवाइड करने वाले हैं। सन कल छुट्टी है, कल प्रोवाइड कर देंगे, तो आप लोग उसके लिए भी जरूर जुड़े रहिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, व्यक्तित्व एवं बुद्धि की में वंशानुक्रम खाली स्थान होता है, यानी कि व्यक्तित्व में, पर्सनालिटी में और इंटेलिजेंस में व्यक्तित्व वंशानुक्रम हेरेडिटी जो है उसका हो, क्या होता है, तो इसका प्रभाव होता है, भले ही थोड़ा ही हो, लेकिन वंशानुक्रम की भूमिका देखने को मिलती है व्यक्तित्व में भी, बुद्धि में भी। ठीक है, दोनों में इसका प्रभाव देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन 45 नंबर क्वेश्चन, श्याम पट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? जब आप ब्लैक बोर्ड पर लिखते हैं तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है आपकी अच्छी लिखावट। ठीक है, अच्छा कितना सुंदर आप लिख सकते हैं ताकि सभी बच्चे स्पष्ट रूप से प्रत्येक चीज को पढ़ सकें, समझ सकें, तो अच्छी लिखावट एक बहुत अच्छा प्रभाव डालती है श्याम पट पर। ठीक है, चलिए पहुंचते हैं अगले क्वेश्चन पर। 46 नंबर क्वेश्चन है, बुद्धि का तरल मोज़ेक मॉडल किसने दिया था? बुद्धि का तरल मोज़ेक मॉडल, चलिए बताइएगा। तो ये आपका इसे तरल ठोस सिद्धांत भी कहते हैं, इसे हम क्रिस्टलाइज मॉडल भी बोलते हैं, क्रिस्टलाइजेशन थ्योरी भी बोलते हैं। ये आरबी कैटल ने दी थी, बुद्धि से संबंधित थी, आरबी कैटल ने इसके बारे में बताया था। ये भी आपका महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। हमने आपकी Child Development की बहुत समय पहले एक बार चैप्टर वाइज क्लासेस दी थी, अगर आपने ना देखी तो वो सीटेट, यूपी टेट इन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके हमने आपके कंप्लीट नोट्स भी तैयार किए थे जो आपको उस यूपी टेट की जो सिलेबस है, जो नोट्स हम कोर्स दे रहे हैं उसके अंतर्गत मिल जाएंगे। 47 नंबर क्वेश्चन, बच्चों की बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाओं की पहचान किस विद्वान द्वारा की गई? तो बौद्धिक विकास की चार विशिष्ट अवस्थाएं बताई हैं, इसकी पहचान किसने की है? तो आपको पता होगा जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया, उसी का दूसरा नाम बौद्धिक विकास का सिद्धांत भी है। इसी के अंतर्गत इन्होंने।
बताई हैं बुद्धि की, याद रखिएगा। जीन पियाजे ने, याद रखिएगा। दोस्तों आपको बता दें कि बहुत से लोग पूछ रहे थे सुपर टेट का नोट्स कब अपलोड होगा, सुपर टेट का कोर्स कब अपलोड होगा, तो बता दें जल्द ही आपके लिए सुपर टेट का जो कोर्स है वो अपलोड कर दिया जाएगा। ज़्यादा चार्जेस नहीं लगेंगे, क्योंकि ऐप बनवाई है तो उसका चार्ज भी लगा है, इसकी वजह से दोस्तों आपको थोड़ा बहुत पे करना पड़ेगा, लेकिन उतनी ही आपको वहाँ सुविधा भी मिलेगी। जल्द जितने लोग वहाँ जुड़ जाएंगे उनके लिए अलग से कुछ स्पेशल लाइव क्लासेस भी हम लाया करेंगे। और इतना ये मत सोचिएगा यहाँ पर आपकी लगातार वैसी ही क्लासेस चलती रहेंगी जैसी लेकर आते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई भी समस्या नहीं, लगातार क्लासेस आपको ऐसे ही मिलेंगी। अगला क्वेश्चन, डिस्कैलकुलिया का संबंध किससे है? तो दोस्तों डिस्कैलकुलिया, डिस्कैलकुलिया कैलकुलेशन यानी कि कैलकुलेशन का मतलब क्या है, गणित, यानी कि आंकिक अक्षमता से संबंधित है, गणितीय विकार डिस्कैलकुलिया कहलाता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, बिल्कुल अंतिम क्वेश्चंस की ओर हम लोग बढ़ चुके हैं। क्या दिया गया है, शिक्षा में समावेशन का क्या अर्थ है? यह भी आपका जीन पियाजे के अंतर्गत आता है। सभी विद्यार्थियों को शिक्षा की मुख्य धारा से प्रणाली से जोड़ना, समावेशन, समावेश कर देना, सभी को एक साथ बैठाल कर शिक्षण कार्य देना, इंक्लूसिव एजुकेशन के बारे में बात की गई। जीन पियाजे यहाँ पर आपको बता दें जो अन्य टॉपिक हैं उसके अंतर्गत आएंगे। हम आपको इनके द्वारा दी गई कुछ महत्वपूर्ण परिभाषाएं, जैसे आपकी स्कीमा हो गई, इसके बाद आपका आत्मसातीकरण हो गया, इन सब की परिभाषाएं इन्होंने दी, दी थी, वो आपको आगे बताएंगे। अब आज का अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों, देखिएगा, अगर पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। आरबी कैटल की तरल बुद्धि किसके तुल्य है? तो ये वंशानुगत कारणों के तुल्य थी। तरल और ठोस, ठोस आपकी एक्टिविटीज़ पर आप, आपके वातावरण से संबंधित है, और तरल आपके वंशानुगत जो एक्टिविटीज़ हैं उन पर आधारित थी। आरबी कैटल ने अपने सिद्धांत में ये दो चीज़ें बताई थी, याद रखिएगा। बाकी आपको हमारी जो चैप्टर वाइज क्लास है उसमें मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे safalta mantra चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पर ऑल नोटिफिकेशंस को सिलेक्ट कर लीजिएगा और अपनी पूरी तैयारी हमारे साथ करते रहिए। मिलते हैं अगली क्लास में। टेलीग्राम का लिंक नीचे दिया गया, वहाँ पर जुड़ सकते हैं। अब जाइए नीचे हमारी ऐप को ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिएगा और UPTET का कोर्स जिसको लेना हो वो ज़रूर खरीद लीजिएगा, बहुत अच्छा स्पेशल कोर्स आपके लिए तैयार किया है। Thank you दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।